का हमारा प्रश्न है, औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र में अंतर बताइए। आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो देखिए, पहले हम औपचारिक पत्र अनौपचारिक अनौपचारिक पत्र में दोनों में डिफरेंस समझते हैं। तो औपचारिक पत्र कैसे पत्र होते हैं कि इनमें हम उन्हें पत्र लिखते हैं जिनके साथ हमें हमारा कोई भी संबंध नहीं होता है, और अनौपचारिक पत्र में जिनके साथ, इसका उल्टा, जिनके साथ हमारा संबंध होता है उन्हें हम औपचारिक पत्र कहते हैं। तो देखिए, किन लोगों के साथ हमारा संबंध नहीं होता है। प्रधान आचार्य, वैसे तो जो शिक्षक है और विद्यार्थी उनके बीच एक संबंध होता है, लेकिन एक निजी संबंध नहीं होता है हमारा दोनों में। तो प्रधान आचार्य, संपादक और सरकारी कार्यालय आदि को हम ये पत्र लिखते हैं, जिन्हें हम औपचारिक पत्र कहते हैं। और अनौपचारिक पत्र की स, जो सगे संबंधी जैसे मामा मामी, फूफा फूफी, मित्रों, परिजनों, पारिवारिक सदस्य के बीच जिन पत्रों का आदान प्रदान होता है उसे अनौपचारिक पत्र कहलाते हैं। तो इसमें जिन लोगों के साथ, इनके साथ हमारा कोई भी निजी संबंध नहीं होता है और इनके साथ हमारा संबंध होता है निजी, पारिवारिक संबंध होता है कई व्यक्तियों के साथ। और देखिए, हम ये पत्र किसके द्वारा लिखते हैं, किसको लिखते हैं, किस तरह के पत्र लिखते हैं। औपचारिक पत्र तो शिकायती पत्र लिखते हैं, किसी व्यक्ति की हमें शिकायत करनी है किसी भी मामले की, तो हम शिकायती पत्र लिखेंगे किसको, सरकार को। और आवेदन पत्र या हम छुट्टी की, स्कूल से छुट्टी की छुट्टी ले रहे हैं तो आवेदन पत्र लिखेंगे छुट्टी के लिए। और इसमें औपचारिक पत्र में हम किसी रिश्तेदार को बधाई पत्र लिखते हैं, या हम हमारा जो सबसे प्रिय प्रिय व्यक्ति है जो हमें सब अच्छा समझता है उसे हम सुख दुख की बात कह दें, उसे सुख दुख के पत्र लिखते हैं इसमें। और जो इसकी भाषा है औपचारिक की या शिष्टाचार की होती है और शालीन प्रकार की होती है, और इसमें आत्मनी और हृदय स्पर्शी होती है, तो हृदय के भाव को व्यक्त किया जाता है इसमें। तो देखिए, पहला पॉइंट कि प्रधान आचार्य, संपादक, सरकारी कार्यालय आदि को लिखे जाते गए पत्र औपचारिक पत्र कहलाते हैं। और संबंधियों, मित्रों, परिजनों, पारिवारिक सदस्य के बीच जिन पत्रों का आदान प्रदान होता है, उसे औपचारिक पत्र, अनौपचारिक पत्र कहलाते हैं। नंबर दो है कि यह पत्र उन लोगों को लिखे जाते हैं जिससे हमारा निजी या पारिवारिक संबंध नहीं होता है और यह पत्र उन लोगों को लिखे जाते हैं जिससे हमारा निजी या पारिवारिक संबंध होता है। नंबर तीन है कि इसके अंतर्गत शिकायती पत्र, आवेदन पत्र आदि का वर्णन किया जाता है और इसके अंतर्गत हर्ष किसी भी बात का हमें हर्ष हो रहा है, खुशी हो रही है, उसका पत्र, सुख दुख के पत्र शुभकामना आदि का वर्णन किया जाता है। और इसकी भाषा शिष्टाचार तथा शालीन होती है और इसकी भाषा आत्मीय तथा हृदय स्पर्शी होती है। तो हमारे चार पॉइंट है, चार ही बड़े सिंपल। पहला तो ये थे हमारे औपचारिक पत्र अनौपचारिक पत्र के चार पॉइंट। कि आप चार ही पॉइंट का अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए थोड़ा सा मैं जूम कर दूँ ताकि आपको पूरे ही पॉइंट अच्छे से दिख जाए। और आज का video आपको पसंद आया हो तो ज़रूर इस प्रश्न को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। तो ये था आज का हमारा प्रश्न। इस प्रश्न को अपनी नोटबुक में नोट करिएगा अच्छे से और कंप्लीट भी कर लीजिएगा।